UGC यानी university grant commission के द्वारा एक नोटिस रिलीज़ किया गया है, जिसमें कि ये बताया गया है कि नामांकन समाप्त होने से बाद अगर पंद्रह दिन के भीतर कोई भी छात्र टीसी ले रहे हैं तो टीसी लेने पर नामांकन के समय उनसे जितनी भी पैसा ली गई थी वो सारे पैसा वापस कर दिए जाएंगे। आज इसी के बारे में पूरा जानकारी हम लोग लेंगे, क्योंकि बहुत सारे छात्र छात्राएँ स्नातक में या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लेते हैं। उसके बाद जो है अगर उनको मन करता है कि नहीं अब हायर शिक्षा के लिए उन्हें आगे जाना है, दूसरी जगह जाना है, उन्हें टीसी लेनी है, मैंने गलत डिसीजन ले लिया था, तो ऐसे में अब कॉलेजों को पूरी पैसा पूरी फीस वापस करना पड़ेगा अगर वो पंद्रह दिन के भीतर एडमिशन यानी कि टीसी वापस ले रहे हैं तो। अगर कॉलेज ऐसा नहीं कर रहे हैं तो उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। उसके भी प्रोसेस के बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ठीक है, सबसे पहले जान लेते हैं कि UGC ने ये नियम निकाला है। UGC का मतलब होता है university grant commission. इसी के अंतर्गत भारत के सभी यूनिवर्सिटी रजिस्टर्ड होते हैं, चाहे प्राइवेट हो या फिर सरकारी हो। नामांकन वापस लेने पर छात्र छात्राओं की पूरी फीस लौटानी होगी, ऐसा जो है UGC का है। UGC का एक रिपोर्ट आया जिसमें बताया गया है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी UGC के द्वारा विश्वविद्यालय व कॉलेजों को निर्देश दिया गया है कि नामांकन लेने के बाद नाम काटने पर पंद्रह दिन के भीतर छात्र छात्राओं को नामांकन के दौरान ली गई पूरी फीस लौटानी ही होगी। नामांकन कराए अगर पंद्रह दिन से अधिक हो गए हैं तो बीबी व कॉलेजों को कुछ आंशिक राशि काटकर उसे लौटाने के लिए कहा गया है। अगर आप नामांकन पंद्रह दिन से ज़्यादा हो गया, नामांकन ले चुके हैं, पंद्रह दिन के भीतर अगर आप लेना चाह रहे हैं तो पूरी फीस वापस हो जाएगी। लेकिन नामांकन लेने के बाद पंद्रह दिन से ज़्यादा हो गए हैं तो यूनिवर्सिटी और कॉलेज कुछ आंशिक रूप से कुछ परसेंट आपका फीस रख लेंगे, बाद बाकी सारी फीस आपको लौटा देंगे। जैसे रेलवे में कैसे होता है कि आपने कोई टिकट बुक कर लिया है, फिर आपको वहाँ नहीं जाना है, आपको टिकट कैंसिल कराना है, तो उसमें क्या किया जाता है कि कुछ परसेंट रेलवे रख लेता है, जिस हिसाब से अगर एक दिन पहले कैंसिल कराएंगे या फिर दस घंटा पहले कैंसिल कराएंगे तो उस हिसाब से कुछ फीस वो चार्ज नॉमिनल रख लेते हैं, बाकी आपके पैसे वापस कर देते हैं। तो उसी अनुसार से यहाँ पे बात किया गया है कि अगर पंद्रह दिन से ज़्यादा हो गया है तो कुछ नॉमिनल चार्ज कुछ परसेंट आपके एडमिशन के राशि में से वो रख लेंगे, बाकी पैसे आपको वापस कर देंगे। अगर बीबी यानी कि अगर यूनिवर्सिटी या कॉलेज ऐसा नहीं करते हैं और उनके खिलाफ UGC में किसी छात्र या छात्रा का शिकायत पर UGC संबंधित बीबी और कॉलेजों पर कार्रवाई कर सकता है। क्योंकि आज कोई भी ऑर्गेनाइजेशन चलता है जैसे UGC ही है तो इसके एक संविधान होता है, एक रूल बनता है, उसका खुद का एक कॉन्स्टिट्यूशन है, उस पर हर आर्टिकल लिखा रहता है कि विश्वविद्यालय का आर्टिकल इतना के अनुसार ये काम करना जरूरी है, नहीं होने पर वो अपने आर्टिकल के अनुसार सभी को जो है कार्रवाई करता है। ठीक है, आगे बताया गया है कि दूसरी जगह नामांकन होने पे कॉलेज व विभागों के सीटें पूरे सत्र में खाली ही रह जाती है। मतलब अगर तीन वर्षों का कोर्स है तो तीन वर्ष तक सीट खाली ही रह जाती है। सपोज कि आपने एडमिशन ले लिया, एडमिशन क्लोज हो गया, अब आपको टीसी ले लेना है, तो उस सीट पर जहाँ पे आपकी एडमिशन हुई थी वहाँ पे अब तीन वर्ष की अगर स्नातक कोर्स होती है तो तीन वर्ष तक सीट खाली रह जा रही है। चार वर्ष के स्नातक कोर्स हो रही है, अब अब तो चार वर्ष तक वहाँ पे सीट आपके जगह पे तो किसी की एडमिशन होगी नहीं, आपने तो ऑलरेडी नामांकन अपना वापस ले लिया है, खाली रह जाती है।
उसी के बारे में बताया गया है, क्योंकि इस दौरान फिर नामांकन के बचे पर सीटों पर नामांकन करने के लिए पोर्टल नहीं खोला जा सकता है। विश्वविद्यालय के पीजी विभाग व कॉलेजों के स्नातक विभागों में नामांकन अब करीब करीब समाप्त हो चुके हैं, लेकिन भागलपुर युनिवर्सिटी में अभी पीजी में नामांकन आज से शुरू ही हुआ है, क्योंकि थोड़ा सा प्रोसेस लेट हो गई है यहाँ पे बाढ़ आने के कारण, अदरवाइज यहाँ पे भी नामांकन की प्रक्रिया यहाँ पे जो है ख़त्म हो चुकी होती। वहीं दूसरी तरफ सेंट्रल यूनिवर्सिटी से अपना नाम काट कर छात्र छात्राएं इंजीनियरिंग व मेडिकल कॉलेज में नामांकन ले रहे हैं। इस तरह से विश्वविद्यालय व कॉलेजों की सीटों के बीच सत्र में ही खाली रह जाती है और हमेशा के लिए उस सत्र में वह सीटें खाली ही रह जाती है। ऐसे में कई बीबी का कॉलेज छात्रों का नामांकन की राशि या तो काट लेते हैं या फिर वापस देने से मना कर देते हैं। कॉलेज की भी ये मजबूरी होती थी, क्योंकि जब आप, आप अपना वहाँ पे टीसी निकलवा ले रहे हैं, आप दूसरे कॉलेज इंजीनियरिंग कॉलेज में हायर एजुकेशन के लिए चल जा रहे हैं मेडिकल में, तो उस कॉलेज की वो सीटें तो खाली रह जाती है या फिर उस यूनिवर्सिटी की सीटें खाली रह जाती है और उस सेशन के लिए वो सीटें पूरे तीन साल खाली रह जाती है। तो इसमें तो कॉलेज और यूनिवर्सिटी को घाटा लगेंगे ही, इस कारण से ही आपके फीस काट लिए जाते थे। लेकिन ugc का ये नियम आ गया है कि नहीं, अब जो है पैसा नहीं काटा जाएगा। अगर पंद्रह दिन के आपने अंदर करवा लिया है तो, तो फिर आपको फुल रिटर्न हो जाएगा, लेकिन पंद्रह दिन एडमिशन होने के बाद करवाएंगे तो कुछ आंशिक रूप से फीस रख के आपका रिटर्न कर करा दिया जाएगा। लेकिन कहीं भी इस नोटिस में ना ये नहीं लिखा गया है कि जो सीटें खाली रह जाती है क्या उसमें एडमिशन के लिए पुनः पोर्टल खोला जाए। अगर पोर्टल खोल दिया जाएगा तो कॉलेज में उस तरह से सीटें भी भर जाएगी, फिर से छात्र छात्राएं, बहुत सारे छात्र छात्राएं एडमिशन लेने छूट जाते हैं, तो इससे होगा या कि एडमिशन भी हो जाएगा, कॉलेज की सीटें भी भर जाएगी। तो ये नोटिस हाल फिलहाल में ही ugc के द्वारा निकाला गया था। अब जिन भी छात्रों को नामांकन लेना हो ये जानकारी को आगे भी पहुंचा दीजिएगा। उसके बाद नामांकन वापस लेना हो किसी रीजन पर, बहुत सारे रीजन को ट्रांसपोर्ट की दिक्कत वगैरह से ले लेते हैं कि नहीं मेरे पापा अब दिल्ली चले गए हैं या फिर साउथ में चले गए हैं तो अब मुझे वहाँ रहना है, तो उस हिसाब से भी आप अपना टीसी ले सकते हैं। तो अब कॉलेज का है, किस कोई भी कॉलेज हो, सरकारी हो या प्राइवेट हो, इस यूनिवर्सिटी के अंतर्गत सभी आपको फीस वापस कर देंगे। पंद्रह दिन के भीतर अगर नामांकन कैंसिल करा रहे हैं, पंद्रह दिन के भीतर नहीं करा रहे हैं, बाद में करा रहे हैं, तो भी आपकी जो नामांकन है उसमें आंशिक रूप से रख के और सारी फी वापस कर दिए जाएंगे। I hope कि ये जानकारी आप सभी को अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। जय हिंद।